वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Bihar Board अर्थशास्त्र के पहले चैप्टर का दूसरा पार्ट, भारतीय अर्थव्यवस्था एवं इसका विकास। तो आइए शुरू करते हैं अपना ये पाठ और पढ़ते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था की संरचना, structure of the Indian economy. जैसा कि आप जानते हैं, सभी अर्थव्यवस्था की तरह भारतीय अर्थव्यवस्था की संरचना को भी तीन भागों में बांटा गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था की संरचना को हम लोग एक चार्ट के द्वारा आसानी से समझ सकते हैं। विश्व की हर एक अर्थव्यवस्था तीन पार्ट में डिवाइड होती है, उसी तरह से हमारे देश की भी अर्थव्यवस्था को तीन पार्ट में बांटा गया है। तो वो कौन-कौन से पार्ट हैं? तो पहला है प्राथमिक क्षेत्र यानी प्राइमरी सेक्टर, दूसरा है द्वितीयक क्षेत्र यानी सेकेंडरी सेक्टर, और तीसरा है तृतीयक क्षेत्र यानी टर्शियरी सेक्टर या थर्ड सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत हम लोग कृषि, पशुपालन, वन, मछली पालन इत्यादि के बारे में पढ़ते हैं, जो कृषि से रिलेटेड हो और पशुपालन, वन विभाग इत्यादि से रिलेटेड हो। ये सारे वर्क जो हैं वो प्राथमिक सेक्टर के अंतर्गत आते हैं। और चूँकि प्राथमिक सेक्टर में प्राथमिकता कृषि को दी जाती है, इसीलिए इसे कृषि क्षेत्रक भी कहा जाता है। द्वितीय क्षेत्रक यानी सेकेंडरी सेक्टर में हम लोग उद्योग, निर्माण, गैस एवं बिजली के बारे में पढ़ते हैं, जिनको कि, जिनका कि उत्पादन किया जाता है। और उत्पादन हमेशा कहाँ होता है? उद्योग में। तो हमारे यहाँ जो है द्वितीय क्षेत्र में या सेकेंडरी सेक्टर में विभिन्न प्रकार के उद्योग शामिल हैं, जैसे कुटीर उद्योग, लघु उद्योग, मध्यम उद्योग एवं बड़े उद्योग। तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत या टर्शियरी सेक्टर के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं बैंक, परिवहन, संचार, व्यापार एवं अन्य प्रकार की सेवाएं। तो इस प्रकार तीनों सेक्टर का भारतीय अर्थव्यवस्था में बहुत ही बड़ा योगदान है और इसी पर हमारी अर्थव्यवस्था टिकी हुई है तीनों क्षेत्रों पर। आइए अब हम लोग बारी-बारी से तीनों क्षेत्रकों के बारे में विस्तार से पढ़ें और उसका अर्थ समझें। सबसे पहले हम लोग प्राथमिक क्षेत्र यानी प्राइमरी सेक्टर के बारे में पढ़ेंगे। प्राथमिक क्षेत्र को कृषि क्षेत्र भी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंतर्गत कृषि, पशुपालन, मछली पालन, जंगलों से वस्तुओं को प्राप्त करना जैसे व्यवसाय आते हैं। यानी कि कृषि और उससे संबंधित जितने भी प्रकार के व्यवसाय हैं वो प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत आते हैं।
द्वितीयक क्षेत्र यानी सेकेंडरी सेक्टर। द्वितीयक क्षेत्र को औद्योगिक क्षेत्र भी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंतर्गत खनिज, व्यवसाय, निर्माण कार्य, जनोपयोगी सेवाएँ जैसे गैस और बिजली आदि के उत्पादन आते हैं। यानी उद्योग में जैसा कि आप जानते हैं विभिन्न तरह की चीज़ों का उत्पादन किया जाता है, जिससे कि हमें उसे उपयोग करने से सुविधा मिले और हम अपने जीवन को सरल बना सकें। तो इसलिए इसे उद्योग क्षेत्र भी कहा जाता है। तीसरा है तृतीयक क्षेत्र यानी सर्विस सेक्टर। तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंतर्गत बैंक एवं बीमा, परिवहन, संचार एवं व्यापार आदि क्रियाएँ सम्मिलित होती हैं। ये क्रियाएँ प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्रों की क्रियाओं को सहायता प्रदान करती है, इसलिए इसे सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। अब हम लोग देखेंगे कि राष्ट्रीय आय में इन तीन, इन तीनों क्षेत्रों के योगदान को एक तालिका के द्वारा समझेंगे और जानेंगे। आइए हम लोग टेबल 1.1 में देखें राष्ट्रीय आय में विभिन्न क्षेत्रों का क्या योगदान है। तो टेबल 1.1 से यह स्पष्ट होता है कि आज़ादी के समय प्राइमरी सेक्टर का योगदान हमारे राष्ट्रीय आय में 58.7 प्रतिशत था, जो घटकर अब केवल 22 प्रतिशत रह गया है। द्वितीय क्षेत्र का योगदान उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में 14.3 प्रतिशत था, जो अब बढ़कर 22 प्रतिशत हो गया है। तृतीय क्षेत्र का योगदान उन्नीस सौ सैंतालीस में 27.0 था, जो बढ़कर अब 56 प्रतिशत हो गया है। इसका अर्थ यह है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद योजनात्मक विकास के क्रम में भारत क्रमशः समृद्धि की ओर बढ़ रहा है। अर्थात आज़ादी के बाद हमारे देश में जो पंचवर्षीय योजनाएँ लागू की गई की गई हैं, उसने हमारे देश की अर्थव्यवस्था में विकास की गति को तीव्र किया है। अब हम लोग देखेंगे कि विश्व में कितने प्रकार की अर्थव्यवस्था पाई जाती है। तो पूरे विश्व में निम्न तीन प्रकार की अर्थव्यवस्था पाई जाती है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था यानी कैपिटलिस्ट इकोनॉमी। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जहाँ उत्पादन के साधनों का स्वामित्व निजी व्यक्तियों के पास होता है, जो इसका उपयोग अपने निजी लाभ के लिए करते हैं, जैसे अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया आदि देश। इन देशों में उत्पादन के साधनों पर व्यक्ति विशेष का अधिकार होता है, जो उन संसाधनों का उपयोग अपने हित के लिए या अपने लाभ के लिए करते हैं। दूसरा है समाजवादी अर्थव्यवस्था या सोशलिस्ट इकोनॉमी। समाजवादी अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था होती है जहाँ उत्पादन के साधनों का स्वामित्व एवं संचालन देश की सरकार के पास या गवर्नमेंट के पास होता है, जिसका उपयोग सामाजिक कल्याण के लिए किया जाता है, यानी जनता के कल्याण के लिए। चीन, क्यूबा आदि देशों में समाजवादी अर्थव्यवस्था है, लेकिन विगत कुछ वर्षों में भूमंडलीकरण एवं उदारीकरण के कारण समाजवादी अर्थव्यवस्था का स्वरूप बदलने लगा है। यानी हम कह सकते हैं कि पिछले कुछ सालों से या दशकों से भूमंडलीकरण यानी ग्लोबलाइजेशन और लिबरलाइजेशन के कारण समाजवादी अर्थव्यवस्था का स्वरूप भी अब धीरे धीरे चेंज होने लगा है। और इस समाजवादी अर्थव्यवस्था के उदाहरण में हम लोग चीन और क्यूबा जैसे देशों को देख सकते हैं। तीसरा है मिश्रित अर्थव्यवस्था या मिक्स्ड इकोनॉमी। मिश्रित अर्थव्यवस्था पूंजीवादी तथा समाजवादी अर्थव्यवस्था का मिश्रण है। मिश्रित अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जहाँ उत्पादन के साधनों का स्वामित्व सरकार तथा निजी व्यक्तियों के पास होता है। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है, क्योंकि यहाँ दोनों प्रकार की अर्थव्यवस्था साथ साथ काम करती है। कहने का मतलब यहाँ यह है कि यहाँ पूंजीवादी एवं समाजवादी अर्थव्यवस्था दोनों के बीच का रास्ता अपनाया गया है, यानी मिक्स्ड इकोनॉमी, जहाँ उत्पादन के कुछ, जहाँ उत्पादन के कुछ साधनों पे सरकार का स्वामित्व होता है तो कुछ साधनों को प्राइवेट सेक्टर को, यानी निजी व्यक्तियों के हैंड में दिया गया है, ताकि अर्थव्यवस्था का विकास सुचारू रूप से हो सके। अब हम लोग पढ़ेंगे अर्थव्यवस्था का विकास, यानी अर्थव्यवस्था का विकास किस प्रकार से होता है। अर्थव्यवस्था के विकास का एक लंबा इतिहास है, यानी अर्थव्यवस्था का विकास कोई एक दो दिनों में नहीं होती है, बल्कि इसके लिए काफ़ी समय लगता है, इसलिए इसका इतिहास भी काफ़ी लंबा है। अर्थव्यवस्था का विकास एक पौधे के विकास की तरह होता है। जिस तरह एक पौधे का क्रमशः विकास होते जाता है और परिपक्वता आने की स्थिति में उसके फल, डाली आदि का उपयोग मानव हित में होता है, ठीक उसी तरह से एक अर्थव्यवस्था का आदिम काल से अब तक का विकास हुआ है। अर्थव्यवस्था में हुए परिवर्तन को इस अर्थव्यवस्था के विकास की कहानी कह सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि जब किसी पौधे को हम लोग गमला में लगाते हैं तो उसे धूप, पानी और मिट्टी की आवश्यकता होती है और धीरे धीरे वो छोटे से पौधे से एक पेड़ का रूप लेता है। ठीक उसी प्रकार अर्थव्यवस्था का विकास भी धीरे धीरे हुआ है और एक ऐसी स्थिति पर पहुंचा है जहां पर उसमें ढेर सारे परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। इसी परिवर्तन को अर्थव्यवस्था का विकास कह सकते हैं। अर्थव्यवस्था के विकास को देखने के लिए हमें अपने देश भारत के आर्थिक विकास की स्थिति को देखना होगा। भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास की स्थिति किसी एक समय की चमत्कारिक स्थिति नहीं है, यानी कोई मिरेकल नहीं है, या एक दो दिन में होने वाला कोई चमत्कार नहीं है, बल्कि इसका अपना एक इतिहास है। क्योंकि हम लोगों ने पहले ही पढ़ा कि अंग्रेजों ने 200 सालों तक यहाँ शासन किया और इसकी अर्थव्यवस्था को बहुत ही बर्बाद किया, तो फिर से इसे दोबारा विकसित होने में काफ़ी समय लग रहा है। अर्थव्यवस्था के विकास के लिए हम निम्नलिखित दो स्थितियों का विवेचन करेंगे जो दोनों ही पारस्परिक सहयोगी क्रियाएं हैं। मतलब किसी भी अर्थव्यवस्था के विकास में दो पारस्परिक सहयोगी क्रियाएं काम करती हैं। पहला है आर्थिक विकास तथा दूसरा है मौद्रिक विकास। और इन दोनों विकासों के बारे में हम लोग अगले पार्ट में विस्तार से पढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है यह पार्ट आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है और आपके लिए यह उपयोगी है तो इसे आप फटाफट लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और comment करके हमें ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसी लगी। साथ ही अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।